Friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से आपको प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हूँ नई रेसिपी के साथ। आज हम बना रहे हैं जिंजर गार्लिक का पेस्ट। आइए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। ये मैंने जिंजर गार्लिक दोनों लिए हैं। इनको अच्छी तरह से साफ़ करके छील कर धोकर सुखा लिया है। ये गार्लिक मैंने डेढ़ सौ ग्राम के करीब लिया है और जिंजर मैंने सौ ग्राम के करीब लिया है। इसे भी अच्छी तरह से मैंने सुखा लिया है। ये नमक लिया है मैंने, एक टीस्पून के करीब मैंने नमक लिया है और तीन टेबलस्पून के करीब मैंने वेजिटेबल ऑयल लिया है। दोस्तों, इसमें मैं विनेगर भी डालूँगी। दो टीस्पून के करीब मैं विनेगर डालूँगी इसमें। अब हम एक ग्राइंडर जार लेंगे, उसे भी अच्छी तरह से सुखा लेंगे। उसमें भी पानी बिल्कुल नहीं लगा होना चाहिए। अब मैं उसमें लहसुन डाल दूँगी और जिंजर भी डाल दूँगी। अब मैं इसमें नमक भी डाल रही हूँ और वेजिटेबल ऑयल भी डाल दिया। अब हम इसे अच्छी तरह से पीस लेंगे। ये देखिए, अब इसे इसका पेस्ट बना लेंगे। नमक और ऑयल और विनेगर इसमें प्रिजर्वेटिव का काम करते हैं, जो हमें काफ़ी देर तक बिल्कुल सही पेस्ट हमें मिलता रहता है। ये देखिए, इसमें अच्छी तरह से पेस्ट बन गया है। अब मैं इसमें टू टीस्पून के करीब विनेगर भी डाल दूँगी। इससे इसकी लाइफ और बढ़ जाती है। अब मैं इसे भी मिक्स कर दूँगी। पेस्ट बना लेने से हमारा काम बहुत कम हो जाता है और हमें जल्दी से हम सब्ज़ी तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, हर चीज़ में जिंजर गार्लिक का पेस्ट हमें डालना ही होता है। अब मैं इसे बिल्कुल सूखे जार में निकाल लूँगी। ये देखिए, ऐसे इसको भर के हम एयर टाइट डिब्बे में डालकर इसको हम फ्रिज में रख सकते हैं।
दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंचे। देखिए दोस्तों, बिल्कुल तैयार है हमारा जिंजर गार्लिक का पेस्ट। अब मैं इसे बिल्कुल टाइट बंद करके फ्रिज में रख दूंगी। आप भी इस तरह से पेस्ट ज़रूर बनाएं। दोस्तों, फिर मिलती हूँ एक नई डिश के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।